पवित्र श्रीमद् भागवत गीता, पवित्र चारों वेद, पवित्र कुरान शरीफ, पवित्र बाइबल, पवित्र गुरु ग्रंथ साहिब, पवित्र कबीर साहिब की वाणी में छुपे हुए गूढ़ रहस्य अर्थात तत्व को जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन।
समय पर रोटी खाओ, समय पर आपको सारी व्यवस्था घर पे उपलब्ध होती है, भक्ति करो। जंगल में जाने से, केवल वहां बैठ जाने मात्र से भक्ति परमात्मा प्राप्ति नहीं होती, इस सत भक्ति से परमात्मा प्राप्ति होगी। उसने चाहे जंगल में बैठ के कर लो, चाहे घर में कर लो, ये साधना जो दास बता रहा है इससे मोक्ष होगा। तो क्या बताते हैं परमात्मा के जंगम दुखिया जोगी दुखिया, तपस्वी को दुख दूना हो, और आशा तृष्णा सब में व्यापै, कोई मैल ना सुनना हो। यानी सबके अंदर ये आशा तृष्णा घर किए हुए है। जैसे तपस्वी को दुख दूना क्यों होता है कि पहले तो सारा जीवन कष्ट उठावे, तपस्या कर कर के शरीर के साथ संघर्ष करता है, अगले जन्म में वो राजा हो जाता है। तप से राज राजमदमानम और जन्म तीसरे शुक्र समानम। पहले तो उसने भक्ति समय में, भक्ति काल के अंदर कष्ट उठाया, फिर राजा बन गया। राजा आप जी ने सुखी दिखाई देता, वो सपने में सुख नहीं राजा को, क्योंकि कबीर साहब कहते हैं झूठे सुख को सुख कहे, ये मान रहा मनमोद, ये सकल चबीना काल का, कुछ मुख में कुछ गोद। राजा को सुख नहीं है, या भूल मत करना। लेकिन हम अज्ञानता के कारण इन राजाओं के पीछे भागते रहे। ये आप भिखारी हैं आपके, आपसे टैक्स लेते हैं, जब ये ठाठ करते हैं और ये विष खाते हैं, ये आपसे टैक्स लेकर उसको बकवाद करते हैं। अगले जन्म में कहते हैं सुकर समानम, कुत्ते गधे और सुअर की योनि प्राप्त करता वो तपस्वी राजा बना। राजा के अंदर अभिमान अहंकार होता है, ना जाने कितने जुल्म कर जाता है, और फिर वो अगले जन्म में गधे और कुत्ते की योनि में जाता है। क्या पाया इसमें? तो जो साधना ये दास आपको बताने जा रहा है, जो परमात्मा ने बताई है, उन महापुरुषों के अनुभव में भी यही लिखा पाया है जिन्होंने परमात्मा सीधे आकर मिले थे। तो उसी साधना से आप जी का मोक्ष होगा, और कोई भक्ति विधि नहीं है इस पृथ्वी पर जिससे आप छुटकारा पा सके। छोटी मोटी राहत स्वर्ग में चले गए, कुछ दिन रहे वहां, अपने पुण्य समाप्त किए, फिर नरक में जाना ही कंपलसरी है। यहाँ की ऐसी विधि है, परंपरा है। फिर बताते हैं कि साच कहूं तो जग नहीं माने और झूठ कही ना जाई हो, ब्रह्मा विष्णु ये शिव जी दुखिया जिन ये राह चलाई हो। इन ब्रह्मा विष्णु महेश के इतिहास देख लो आप, इनको एक पल का भी सुख नहीं। वही विष्णु जी श्री राम रूप में आए थे। विवाह हुआ, विवाह होते ही वनवास हुआ, वनवास होते ही सीता का अपहरण हुआ, रावण के लट्ठम लट्ठा, लाखों करोड़ों व्यक्ति मारे गए। जब तब सीता को छुटवा कर लाए, आने के कुछ दिन के बाद ही उसको घर से निकाल दिया किसी आम व्यक्ति के कहने से। यह सब की बुद्धि काल के हाथ में है और संस्कार वश बंधी पड़ी है। नारद जी ने श्राप दे दिया विष्णु जी को कि तू एक जीवन अपने पत्नी के वियोग में जीवेगा। फिर ये भगवान खा करे जब नारद का वो श्राप इसके ऊपर असर कर गया, ये कहे कि भगवान फिर भगवान पर असर करे। सीता जी की अग्नि परीक्षा करके श्री रामचंद्र जी वहां से लाए थे, यदि तू कलंकित हो चुकी है तो अग्नि में जल जाएगी, टंटा कटेगा तेरा, और यदि अग्नि में नहीं जली तो तू निष्कलंक है, रावण से ने छुआ नहीं तुझे। ऐसा ही हुआ, अग्नि परीक्षा में खरी निकली सीता और फिर घर ले आया सबके सामने परीक्षा करके। एक धोबी ने कह दिया चंद वर्षों के बाद, अपनी धोबन ने पीटा था, कहने लगा मैं राम दशरथ के बेटे जैसा ना हूं, रामचंद्र का। रावण के पास रही सीता, उसको घर पर रख रहा है। उसकी पत्नी 2 दिन घर से लड़के बाहर चली गई थी अपने मायके, तो उसको कूट रहा था और कह रहा था कि मैं रामचंद्र जैसा ना हूं, दशरथ के बेटे के साथ। कि 10-12 वर्ष रावण की पास रही, फिर घर पर रख ली, जब भेज दूंगा तेरे घर पर। वह बात रामचंद्र जी ने सुन ली। इस बात पर सीता काट दी कि लोग मेरी निंदा कर रहे हैं। <laughs> संत कहते हैं लोक लाज ना कीजिए, निर्भय हो रही है, अपनी सच्चाई पर दृढ़ रहना चाहिए था। कहते जाओ, लोगों का क्या कहने का, जितनी मुंह उतनी बातें। तो क्या फैसला लिया उसने, अपनी गर्भवती पत्नी को घर से निकाल दिया और उस नाम पूजे। आप पर सुखी नहीं हो राम, जिसकी पत्नी बालक कहीं पर किसी ऋषि के यहाँ आश्रम में पल रहे हैं और वो राजा बना बैठा है, सपने में भी सुख नहीं उस व्यक्ति को, चाहे कितनी बात बनावे। फिर वही श्री कृष्ण रूप में आए विष्णु जी। श्री कृष्ण जी का इतिहास देख लो, लट्ठम लट्ठा जेल में जन्म हुआ, मामा शत्रु हो गया, कभी जरासंध कभी शिशुपाल, रोज झगड़े रहे। इस उद्देश्य से उन्होंने मथुरा को त्याग कर एक बहुत कोने में जाकर समुद्र के बीच में टापू सेलेक्ट किया। इन दुष्टों के झगड़े से बचाव के लिए कहते हैं राड से बाढ़ अच्छी। वहां रहने लगे। उसके वहां क्या दुख हुआ, उनके सामने पूरे यादव कुल 56 करोड़ उनकी जनसंख्या हो चुकी थी श्री कृष्ण जी के वंशजों की, कुल वालों की। आप पर लड़का मर गए, दुर्वासा ने श्राप दे दिया, श्री कृष्ण तई मारे गए, सारे 56 करोड़ यादव कटका मर गए आपस में लड़के। तो पता क्या संरक्षण दिया श्री कृष्ण जी ने उनको। तो परमात्मा कहते हैं साच कहूं तो जग नहीं माने और झूठ कही ना जाई हो, ये ब्रह्मा विष्णु शिव जी दुखिया जिन ये राह चलाई हो। श्री देवी भागवत महापुराण के अंदर प्रथम स्कंद में ब्रह्मा जी पूछ रहे विष्णु जी से कि आप भी तपस्या कर रहे हो, मुझे बड़ा हैरानी है, आप तो भगवान हो, ये हो, विश्व पालक हो, सब देवों के देव हो। और विष्णु जी कहता है कि मैं अधिकतर सब तप करता रहता हूँ, तप करके फिर राक्षसों के साथ युद्ध करता हूँ, उनको मारता हूँ, थोड़ा बहुत समय मिला तो कुछ देर लक्ष्मी के साथ सुखपूर्वक व्यतीत कर पाता हूँ। तो परमात्मा कहते हैं खाक सुख है इनको। तो कहने का भाव परमात्मा कहते हैं साच कहूँ तो थारा गले उतरे नहीं। आज से 600 वर्ष पहले ये बात परमात्मा कबीर जी कहा करते, जो दास आज कह रहा है, आज प्रमाण दिखा रहा हूँ। ये परमात्मा कबीर जी ने ये मीडिया, ये जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम बनवाया है, कबीर परमात्मा की देन है या सतकर मान लियो, या मैन सतर की दिमाग नहीं है कि इन वैज्ञानिका ने ये बना लियो। ये वैज्ञानिक अड़े ना गड्ढे थे, चार चार लाखों वर्ष बीत गए, कुछ ना बना पाए। ये आपके लिए बनवाया है कि मेरे बच्चे, मुझे पहले आपको शिक्षा दी, शिक्षित किया पूरे विश्व को, और फिर ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, सैटेलाइट, इंटरनेट बनवा के आपको घर बैठे संदेश दिवा रहे हैं इस दास के माध्यम से। देखो ये इतिहास है, ये इनका। तो पुण्यात्माओं, ये समय अब आपके लिए बहुत ही जो है गोल्डन चांस बताते हैं, वो है स्वर्ण समय है, ये स्वर्ण समय।
अब परमात्मा ने 600 वर्ष पहले यही कहा करते थे, साच कहूं तो यो जग नहीं मानता और झूठ मैं कह नहीं सकता। और साच कहते हैं ब्रह्मा विष्णु शिव जी दुखिया जिन ये राह चलाई हो। फिर बताते हैं कि सुरपति दुखिया भूपति दुखिया और रंक दुखी बपरीति हो। सुरपति यानी इंद्र का, स्वर्ग का राजा, देवताओं का मालिक सुरपति, उसका इतिहास देखो इंद्र का। दुर्वासा ने श्राप दे दिया, दुर्वासा ऋषि ने, इंद्र का राज खत्म हो गया, पता नहीं कहाँ जाकर जीवन व्यतीत किया। कभी राक्षसों के साथ झगड़े, लट्ठम लट्ठा, खाक जीवन है इनका ये। तो जो स्थान सुख का है उसको आप भूल ही चुके हो। हम स्वर्ग तक सीमा सीमित हो गए थे, हमारी बुद्धि की सीमा स्वर्ग तक स्थिर हो चुकी थी। अब परमात्मा ने बताया ये स्वर्ग तक तुम्हारा सबसे बड़ा शत्रु है, आपकी पूंजी का नाश करवाता है और फिर वहां खत्म करके आपकी पूंजी को नरक में डाल दिया जाता है। तो सतलोक जाएंगे तब पीछा छूटेगा। क्या बताते हैं, सुरपति दुखिया भूपति दुखिया रंक दुखी बपरीति हो। अब निर्धन तो आप पे दुखी, स्वाभाविक दुख है उसको तो। कबीर साहब कहते हैं, कहे कबीर और सब दुखिया, एक संत सुखी मन जीती हो। आप इस ज्ञान को सुनकर आपने अपनी जो इच्छाएं हैं वो कम करनी पड़ेंगी। जो हम अननेसेसरी डिमांड भगवान पर रखते रहे और वो दे भी देते हैं, क्योंकि आपकी भक्ति आपको कदे मांग लो जब देंगे, पर वो दुरुपयोग कर लिया करते थे हम। अब हम इतना ही मांगेंगे, कितना साईं इतना दीजियो जा मैं कुटुंब समावे, हम भी भूखे ना रहें कोई अतिथि ना भूखो जावे। इतना दिए दाता कि जिसमें कुटुंब समावे, रिक्वायरमेंट ऑफ the family, यानी हमारे परिवार की जो आवश्यकताएं हैं वो पूरी हो जाए और हम भी भूखे ना रहें, कोई अतिथि आ जा वो भी भूखा ना रहे। तो कबीर साहब कहते हैं, कल्पे कारण कौन है, कर सेवा निकाम, और मन इच्छा फल देऊंगा जो पड़े मेरे ते काम।
कबीर साहब कहते हैं तो ऐसे बेमतलब की कल्पनाएं, ये चिंताएं करने से कोई लाभ नहीं। मैं जो साधना विधि बताता हूँ उस भक्ति को करो, ऐसे मर्यादा में रहो, अपना जीवन रूपी सफर इस भक्ति मार्ग पर तय करना प्रारंभ करो। फिर इस जीवन रूपी सफर में आपको जो भी कोई आपत्ति आवेगी, फिर मन इच्छा फल दूंगा, जो पड़े मेरे ते काम, पड़े धनी से काम। आपको परमात्मा ने सब पता है कि किस चीज की आवश्यकता आपको शायद ना पता हो, उसको अवश्य पता है कि इस बच्चे को अब क्या आवश्यकता पड़ेगी, तो उससे पहले ही आपकी व्यवस्था कर देगा वो। कबीर साहब कहते हैं जो जन मेरी शरण है ताका हूं मैं दासे, गेल गेल लाग्या फिरूं हूं जब तक धरती आकाशे। पुण्यात्माओं, आप तो बिल्कुल बच्चे हो इस मार्ग में, ठीक है, जो काफी समय से इस दास के सत्संग सुन रहे हैं उनको बहुत ज्ञान हो चुका है, क्योंकि हम जैसे पहले अन्य उपासना किया करता था, ये दास जैसे श्री राम, श्री कृष्ण, शंकर भगवान, विष्णु भगवान, हनुमान जी, बाबा श्याम जी, इनकी पूजाएं करते थे, जैसा भी लोकवेद सुन रखा था, और उनकी करते करते भी हमें बहुत से लाभ होया करते। और हम यही सोचा करते थे कि ये भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री राम, विष्णु, शंकर भगवान, हनुमान जी, श्याम जी, ये हमें ये सुख दे रहे हैं। और भक्ति भी जैसे आम को राम राम कृष्ण कृष्ण इस तरह के हरे ओम हरि राम, ये मंत्र अपने जैसे सुने सुनाए हम आप पर जाप करा करते। इन मंदिरों में जाते थे, गदगद होते थे भगवान के दर्शन करके मूर्तियों के, और फिर भी हमें बहुत से लाभ होते थे, बहुत से संकट ऐसे टले हैं ना सोच भी नहीं सकते पहले भी। तो हम ये सोचा करते थे कि जो पूजाएं हम कर रहे हैं इनसे ही लाभ हो रहा है। अब इस परमात्मा के तत्व ज्ञान रूपी रोशनी में अब दिखाई दिया कि नहीं, वो हमारा केवल प्रारब्ध ही चल रहा था और वो परमात्मा पूर्ण ब्रह्म कबीर साहब ही हमें सब कुछ कर रहा था, फिर भी वो साथ ही था हमारे।
पुण्यात्मा, एक मोटा सा उदाहरण है, कहते हैं सौ छल छिद्र मैं करूं अपने जन के काज। जैसे आपने द्रौपदी का उदाहरण सुना होगा, आपने केवल इतना सुन रखा है कि द्रौपदी का चीर बढ़ा दिया श्री कृष्ण जी ने। श्री कृष्ण नहीं बढ़ा सकता एक तिल भी, श्री कृष्ण का तो कोई औकात ही नहीं। कहते मासा घटे ना तिल बढ़े, विद ना लिखे जो लेख, और सच्चा सच्चा सतगुरु मेट कर ऊपर मार दे मेख। उदाहरण के लिए छोटा सा एग्जाम्पल है कि एक समय धर्मदास जी ने परमेश्वर कबीर जी से प्रश्न किया कि हे परमात्मा, मैं तो श्री कृष्ण के ऊपर फिदा हूँ, मैं उसका प्रशंसक हूँ, उपासक हूँ। उन्होंने राजा मोरध्वज के पुत्र ताम्रध्वज को आरे से दो फाड़ करवा कर चिरवा कर वो मर गया था, उसको फिर जीवित कर दिया। आप कहते हो ये कुछ कर नहीं सकते। परमात्मा ने कहा कि धर्मदास और थोड़ा सा आगे भी सोचो। जिस समय महाभारत का युद्ध हुआ और अभिमन्यु की मृत्यु होगी, सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु, सुभद्रा श्री कृष्ण की बहन थी और अभिमन्यु उसका सगा भांजा था। सुभद्रा रो रही थी, पांडवों का कुल नाश हो रहा था, श्री कृष्ण रो रहा था और श्री कृष्ण अभिमन्यु को जीवित नहीं कर सका। और वहां मोरध्वज के पुत्र को जा पंगा लिया, उसको चीर कर जीवित कर दिया, तो वहां उसको क्यों ना जीवित किया? धर्मदास जी कहने लगे, भगवान आप ही बताओ, ये तो हमारे बुद्धि कभी काम ही नहीं करी ऐसी। तो परमात्मा ने कहा कि ये जैसे मोर ध्वज के पुत्र ताम्र ध्वज की आयु शेष थी, तो उसने उसको आप पे मार दिया और आप पे जीवित कर दिया, तो जादूगर करके दिखा देते हैं। लेकिन अभिमन्यु को क्यों नहीं जीवित कर सका? क्योंकि उसकी आयु शेष नहीं थी, ये एक श्वास भी नहीं बढ़ा सकते। और परमात्मा कहते हैं जो हमारी शरण में आ जाएगा उसकी आयु जब चाहेगा जब मौत देंगे उसको, मौत क्या उसको जीवन देंगे, सतलोक में वास करा देंगे। रहना चाह जब तक यहाँ रहिए, भक्ति करिए, नियमित रहना। हम वो शक्ति हैं, कबीर साहब ने कहा धर्मदास को। तो पुण्यात्मा, जैसे श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 16-17 में तीन पुरुष बताए हैं।
एक सरपुरुष, एक अक्षर पुरुष। सरपुरुष तो ये ब्रह्म है, 21 ब्रह्मांड का स्वामी है, बस इतना ही भगवान है, इतना ही प्रभु है यो। और अक्षर पुरुष यो 7 शंख ब्रह्मांड का, नील पद्म शंख, 7 शंख ब्रह्मांड का स्वामी है, इतना ही प्रभु है। और वो तीसरे नंबर का जो गीता अध्याय नंबर 8 के श्लोक नंबर 1 में अर्जुन ने पूछा कि आप जी ने 7वें अध्याय के 29वें श्लोक में जिस तत्ब्रह्म के बारे में जानकारी दी है, वो तत्ब्रह्म कौन है, क्या है, उसके बारे में 8वें अध्याय के तीसरे श्लोक में गीता जी में गीता ज्ञानदाता कहता है कि वो परम अक्षर ब्रह्म है। गीता ज्ञानदाता से अन्य है वो परम अक्षर ब्रह्म, वो पूर्ण परमात्मा, सत्य पुरुष, पूर्ण ब्रह्म, परम अक्षर पुरुष कहो, परम अक्षर ब्रह्म कहो। तो उसको तो यहाँ जो 15वें अध्याय के 17वें श्लोक में कहा है कि उत्तम पुरुष है तू अन्य। 16वें श्लोक में दो पुरुष बता दिए, सरपुरुष और अक्षर पुरुष, और इनके अंतर्गत जितने भी प्राणी आते हैं वो सभी, ये भी इनके अंतर्गत जितने प्राणी वो सभी नाशवान हैं, लेकिन आत्मा किसी की नहीं मरती, वो तो विषय ही अलग अलग देखी बिना मरती बात है। फिर 15वें अध्याय के 17वें श्लोक में कहा कि उत्तम पुरुष है तू अन्य, वो श्रेष्ठ भगवान, उत्तम श्रेष्ठ पुरुष माने परमात्मा यानी परम अक्षर पुरुष, वो तो इन दोनों से अन्य है और वही तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है, वो अविनाशी परमात्मा। अब जैसे गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 1 में बताया कि ऊर्ध्व मूलम अधः शाखम, ऊपर को तीनों, ऊपर को जड़ वाला, नीचे को तीनों गुण रूपी शाखा वाला, ये उल्टा लटका हुआ संसार रूपी पीपल का वृक्ष जानो एक उदाहरण रूप में। तो जो जड़ है वो तो परम अक्षर ब्रह्म है। कबीर परमेश्वर जी ने स्वयं आकर अपनी जानकारी आप पर बताई। अक्षर पुरुष एक पेड़ है, निरंजन यानी सरपुरुष वा की डार, और तीनों देवा शाखा हैं ये पात रूप संसार। तो मूल कौन है वो ये दास बताएगा, वो परम अक्षर ब्रह्म है। अक्षर पुरुष तो तना है, समझो वृक्ष जमीन से बाहर जो दिखाई देता है जितना भी, वो वृक्ष कहलाता है। तो वृक्ष के फिर भाग हैं, अलग अलग विभाग हैं। नीचे तना है वो तो अक्षर पुरुष समझो, फिर उससे एक मोटी डार निकली है वो सरपुरुष समझो, ये ज्योत निरंजन काल। उसकी तीन शाखाएं हों वृक्ष की, यानी रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिवजी रूपी इसकी ब्रांच है।
और पात रूप संसार, और जो जमीन के अंदर गुप्त है, प्रोक्ष है, वो जड़ है, और जड़ से ही सबको आहार मिलता है। पूरे पेड़ को जड़ से ही खुराक मिलती है, वही सबका धारण पोषण करने वाला है। तो गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 17 में कहा कि उत्तम पुरुष तु अन्य परमात्मा इति उदाहरते। ये लोग तेरे में आविष्य विभर्ती, वो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण वही करता है। वो वास्तव में अविनाशी परमात्मा है। तो पुण्यात्मा, ये एग्जाम्पल बहुत गजब का है। उल्टे लटके हुए संसार रूपी वृक्ष का जड़ से ही पूरे विश्व को, यानी पूर्ण परमात्मा से ही पूरे विश्व को सब कुछ मिल रहा है। जो भी आपका वर्क डन है वो भी वहीं से मिल रहा है। अब जैसे कोई नौकरी करता है गवर्नमेंट की, वहां उसने दिहाड़ी करी, उसकी तनख्वाह बनी, कैशियर के पास आ गई, ट्रेजरी में आ गई, उसने दे दी उठा के, आपका वर्क डन था। अगर आपने नौकरी ना कर रखी हो, हाजिरी ना लग रही हो, तो कैशियर ना दे चवन्नी। तो ये भगवान तो कैशियर समझ लो, ब्रह्मा विष्णु महेश्वर उस परम पिता के। अब जैसे द्रौपदी का उदाहरण आपने सुना, परमात्मा जानी जान है, उसको पता है मेरे बच्चों पर कहाँ आपत्ति ये काल डाल देगा। ये तो समझ नहीं पा रहे, बालक हैं। परमात्मा ने ऐसी लीला करी, द्रौपदी प्रतिदिन स्नान करने के लिए, जब वो कुंवारी थी अपने पिता के घर पर थी, स्नान करने के लिए गंगा पर जाया करती थी। वहां उसके पिता द्रौपद ने, राजा द्रौपद ने एक घाट बनवा रखा था, लेडीज घाट, स्नान के लिए अलग से व्यवस्था करके। एक अंधा महात्मा, परमात्मा पुण्यात्मा आपके बहुत देर तक समझ में आओगे परमात्मा आपके लिए कैसे भटक रहा है। और हम तो बालक हैं, या कोई नशा कर रहा है उसको, उसके लेखे कोई घूमे जाओ उसके आसपास, उसको पता ही नहीं। तो काल की भांग पी रखी हमने। कबीर साहब कहते हैं, कबीर ये माया अटपटी और सब गट आन अड़ी, किस किस न समझाऊं या कुआ भांग पड़ी। एक एक न समझाना पड़ता है, जब जाकर 3 महीना में नशा उतरा इस ज्ञान को सुनने पीछे। करो सचमुच या तो बात तो कुछ और है। तो इतना गहरा नशा करवा रखा अज्ञान का आपके, इसके इस झूठे सुख में आसक्त फिरे पड़े हैं कार और कोठिया में, कल मृत्यु हो जाए फिर गधा बन के वहां कुमार के नीचे लट्ठा तले, वो भूल गए, वो याद देना आती मारे।
अब याद आओगी आपको, रात में भी नींद नहीं आओगी, जो जिनकी आत्मा जाग जाएगी, ये सत्कर मान लेना, बकवाद नहीं भाऊंगी फिर आपको, पीछा छुटाना भारी हो जाएगा आपको। अभी तो नशे में हो, आपको जैसे नारी सचमुच ऐसे कर टूटे हैं, और ज्ञान से ही पता हुआ करता, ज्ञान आज तक मिला नहीं हमारे को, ये नकली ने सटपट करके हमें पीछे लाए बैठे रहे। अब द्रौपदी स्नान करने के लिए जा रही थी, एक अंधा महात्मा, उस सत्य पुरुष का उपासक। वैसे तो ये कहानी कुछ और बताऊंगा बाद में, लेकिन अब कहानी की इस कथा को सुनाने में ऐसा ही आनंद ज्यादा आएगा। एक अंधा महात्मा, क्योंकि परमात्मा कबीर जी 100 लीलाएं करते हैं, जैसे सुदर्शन नाम का एक सुपच था वाल्मीकि, और पांडवों की यज्ञ में किसी से संपूर्ण नहीं हो रही थी, तो वहां कबीर परमात्मा उस समय करुणा में नाम से आए हुए थे द्वापर में, और वो सुदर्शन उनका शिष्य था, सुदर्शन उनका शिष्य था। सुदर्शन तो चला गया कि नो पता लग गया कि पांडव फिर आओगे तेरे पास और तुझे ले जाएंगे हाथ पैर जोड़ के, क्योंकि उनका यज्ञ पूर्ण होना ही नहीं तेरे बिना। तो वो तो चला गया सैर सपट्टे को, पीछे से कबीर परमात्मा सुदर्शन रूप धारण करके वहां पहुंच गए पांडवों की यज्ञ में, और वहां शंख बजा दिया, डूंडा ठा दिया ना। 33 करोड़ देवता, 88,000 ऋषि, 12 करोड़ ब्राह्मण, सब ने भोजन खा लिया, राम श्री कृष्ण ने खा लिया, और शंख नहीं बाजा। कहते उस परमात्मा ने भोजन करते ही यानी डूंडा ठा दिया। तो ऐसे ही समझना इस कथा को। एक परमात्मा कबीर जी आए हुए रहते हैं और वो जगह जगह अपनी लीला करते थे, कुछ दिन रहकर चले जाते थे। जो भक्त उनकी शरण में आगे उनको उपदेश दे जाते थे, फिर वो भक्ति करके अपना बैटरी चार्ज कर लेते थे, उनका पुण्य बन जाता था। ऐसे एक महात्मा था अंधा सूरदास, परमात्मा के संपर्क में आया, उसको सब दुखों का पता लग गया अंधे ने। अब अंधा भी जब यहाँ के सुख चावे है तो उसके साथ नालायक आदमी नहीं, यहीं कोई नौकरी चावे, कोई फंड चावे, अरे सब कैर टूट रहा तेरे ऊपर। तो वो बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं, उसने समझ में आ गई कि भाई पिछले जन्म का तो ये दुख आज तैयार कर लिया मेरे सामने है, और आगे जब भक्ति नहीं करी, सत साधना नहीं की जैसे गुरुजी बता रहे हैं, तो फिर आगे ना मेरा क्या होगा। तो वो पुण्यात्मा था, उसका कसूती लगन लग रही थी।
तो वहां वो परमात्मा, वो महात्मा अंधा उस पटरी पर चलता चलता दरिया के साथ साथ और उस घाट के आसपास पहुंच गया। उसको मालूम नहीं कि कोई लेडीज घाट है। जिधर पानी आ रहा था घाट से आगे को दरिया का पानी बह रहा था डाउन स्ट्रीम में, उससे 100-200 फुट की दूरी पे उसने सोचा स्नान कर लेता हूं। धीरे धीरे दरिया में उतर गया और वहां स्नान करने लगा। तन पर केवल एक लंगोट था उसके, और कोई कपड़ा शेष नहीं था उस समय। अपनी कुटिया झोपड़ी में और होंगे, वहां कुछ नहीं था। तो उसने जब ऐसे मलमल कर नहा रहा था तो उसका लंगोट का रस्सी टूट गई, वो नाड़ा टूट गया और वो नी वस्त्र हो गया, वो बह गया जल में। उधर से लड़कियां आ रही थी स्नान करने के लिए, आपस में बातें करती हुई, क्योंकि सैकड़ों की संख्या में सहेली आती थी द्रौपदी के साथ में। तो दूर से आवाज सुन गई उसने कि संत कोई बेबे बहन आ रही है लड़कियां, और अवश्य यहाँ कोई जनाना घाट होगा, तो गलत आ गया। और उधर से यह स्थिति होगी उसकी, वो तो एकदम गहरे पानी में चला गया, शर्म का मारा इतने पानी में, और ऐसे ऐसे हाथ मारने लगा। उसने सोचा कोई कपड़ा लत्ता आ जावे, लपेट के बाहर आ जाऊं। अपने आत्माओं, जो पुण्यात्मा होती है ना, जो पूर्व संस्कारी होते हैं, उनको साधु संत भगत दिखाई दे जा, आत्मा गदगद हो जाती है। साधु दर्शन राम का, मुख पर बसे सुहाग, दर्श उन्हीं को होते हैं जिनके पूर्ण भाग। कबीर साहब कहते हैं, कबीर दर्शन साध का, भगत संत का, परमात्मा आवे याद, और लेखे में वाए गड़ी, बाकी का समय बर्बाद। तो जितना समय आपके जीवन का संत भक्त भक्तों के साथ गुजरता है, भगवान की चर्चा में जाता है, वो तो आपका जीवन है, बाकी तो काल का व्यवस्था में व्यर्थ जाता है। द्रौपदी ने देखा महात्मा सुबह सुबह दर्शन हो गए, बड़ी खुशी मनाई, क्योंकि पूर्व जन्म की पुण्यकर्मी प्राणी थी। उसने सोचा साधु भी नहा रहा है, हम भी पहले स्नान कर लेती हैं, स्नान करके फिर महात्मा से भगवान की चर्चा सुनेंगे। इस दृष्टिकोण से वो नहा रही थी। ना स्नान स्नून करके आध घंटे घंटे पानी में कूद काद के वो बाहर निकली। उसने देखा महात्मा चला तो नहीं गया। वो क्या देख रही है कि वो महात्मा जी ऐसे हाथ मार रहा है।
उसने ध्यान से देखा, स्नान तो नहीं कर रहा, ये ऐसे क्यों कर रहा है, ऐसे ऐसे जैसे कोई चीज हाथ लग जा। फिर द्रौपदी ने देखा कि ये तो इनके बाहर कोई वस्त्र नहीं और महात्मा का नहीं वस्त्र है ये। तो लड़की ने सोचा यदि मैं बोलूंगी तो ये शर्म का मारा कहीं आगे न ना सरक जा और आगे भयंकर दरिया बह रही है और महात्मा मर ना जा। उस लड़की ने एक लंबी लकड़ी, जंगल से लंबी लकड़ी तोड़ी, उसके अपनी साड़ी में तो एक ऐसे इतना चौड़ा टुकड़ा 8-9 इंच का एक गठ एक बिलात कपड़ा पाड़ा लंगोट के आकार का और दरिया में बहा दिया। एक महाराज का हाथ लाग जाएगा। वो साथ से दूर से निकल गया, उसको दिखाई दे नहीं रहा था, वो ऐसे हाथ मार रहा था। लड़की बोलना नहीं चाहे थी कि लड़की की आवाज से और ज्यादा शर्मिंदा होकर ये आगे न खिसका यूं मरा, भयंकर दरिया बह रही थी। लड़की ने फिर दूसरा फेर पाड़ा टुकड़ा, फिर लकड़ी फिर छोड़ दिया, वो भी दूर से निकल गया लहरों से। 7-8 बार उसने ऐसे क्रिया की, आधे से ज्यादा साड़ी अपनी पाड़ कर डाल दी। अब उसने सोचा बात नहीं बन रही, कोई बात नहीं। उसने लंबी लकड़ी तोड़ी एक, उसके लपेटा दिया लास्ट में और धीरे धीरे महात्मा के हाथ के आसपास कर दी। उसने एकदम हाथ में उठाया और उसने पकड़ लिया। फिर उसने देखा, क्योंकि अंधे के हाथ आंखों का काम करते हैं, उसने देखा यो कोई आम कपड़ा नहीं है, वैसे स्वाभाविक नहीं है, ये किसी बेटी बहन ने मेरे लिए ही स्पेशल बना के छोड़ा है। उसको पता था कोई आसपास अवश्य होगी, बोल रही थी, अब वो चुप होगी। तब उसने कहा कि हे बेटी, आज तने मेरी इज्जत राखी है, भगवान तेरी इज्जत राखे, तने गणाए दे। कहते हैं साधु बोले सहज सुभाव और जो चाहे सो कर दे। उसने सहज सुभाव आशीर्वाद दिया था। अब क्या पुण्यात्मा कबीर परमात्मा के अध्यात्म ज्ञान सूक्ष्म वेद में तत्व ज्ञान में कहा है कि बैराग नाम है त्याग का, 5 25 मां, जैसे लोभ मोह ये अहंकार काम क्रोध जो तुम्हारे 5 हैं, इनको त्यागना तो बड़ा डिफिकल्ट है आपके लिए, क्योंकि ये तो ब्रह्मा विष्णु महेश भी इसके त्यागने में फेल हो गए। तो परमात्मा ने इनकी दिशा बदलने का संकेत दिया है, विधि बताई है कि लोभ करे तो यूं करे, ऐसा करे, लालच करे तो ऐसा करे। जैसे द्रौपदी के साथ कई कई नौकरानियां भी साथ थी, और द्रौपदी अपनी नौकरानियों को कह सकती थी कि इस महात्मा के लिए तुम साड़ी पाड़ कर डाल दो, वो सारी की सारी साड़ी भी डाल सकती थी, क्योंकि पता है राजा की लड़की जाते 10 देवेगी हमारे को एक के स्थान पर। लेकिन द्रौपदी को पता था कि मैं रोटी खाऊंगी मेरा पेट भरेगा, मैं कोई दान धर्म करूंगी तो मुझे मिलेगा। तो उसने दूसरे को चांस नहीं दिया। इतनी विवेक था उसके अंदर, अपना आप क्रेडिट लिया उसका। अपनी साड़ी, राजा की लड़की की साड़ी कितनी सुंदर होगी, विचार करके देख लो। हम भी अपने बेटा और बेटियों को अपनी आवश्यकता से अधिक सुंदर कपड़े पहनाने की चेष्टा करते हैं, कीमती से कीमती। आपसे हम खद्दर का पहरे, राजा की लड़की कैसा साड़ी पहन के गई होगी, कितनी कीमत होगी, पर उस लड़की ने एक नहीं देखा, उसने महात्मा दिखाई देता कि इसका संकट निवारण हो किसी तरह। तो ये इसको कहते हैं लालच करे तो ऐसा करे, इधर बदल लो इस सारे ने। और जैसे गुस्सा उठे तो माला ले ले हाथ में, अगले मन देखा तो कैसा ताकतवर है, सुमन कर कितना करेगा, 2 मिनट में सेट हो जाएगी गुस्सा फिर। तो इस तरह हमने इसको सेट करना। अब बातें उस समय तो आई गई हुई। फिर द्रौपदी का विवाह हो गया अर्जुन के साथ। अब पुण्यात्मा एक नियम है कि भक्ति करे बिना आत्मा रह नहीं सकती। जो घना नास्तिक हो गया, घने कर्म फूट रहे जिसके जन्म जन्मांतरों में, और या तुरंत ही कोई पशु योनि से आए हैं, वो तो भक्ति में रुचि रखते नहीं। बाकी 99% मानव शरीरधारी प्राणी भक्ति साधना बिना नहीं रह सकते, चाहे वो किसी धर्म मजहब में जन्मया है, और कोई ना कोई भगवान क्या क्रिया वो अवश्य करता है। तो द्रौपदी ने, इन पांडवों के गुरु थे श्री कृष्ण जी, ये भी ज्ञान सभी को मालूम है, गुरु बिन माला फेरते, गुरु बिन देते दान, यानी गुरु के माध्यम से ही सारा कुछ किया जाता। तो उस परमात्मा के ज्ञान की सभी जो है नकल अवश्य करते हैं, लेकिन प्रफुल्लित वही होता है जहां उस परमात्मा का भेजा हुआ परम संत हो। बाकी अन्य गुरुओं से भी आंशिक राहत तो परमात्मा ही देता, उनके माध्यम से देता है। अब क्या हुआ, जैसे पांडवों और कौरवों ने जुआ खेला, और जुए में युधिष्ठिर सारा राज हार गया। अंत में उन्होंने द्रौपदी को कहा कि तू द्रौपदी को लगा दे दाव पर। और जुए वाले किसी बेईमान नीत होती है, उन्हें सोचा शायद इबका जीत जाऊंगा, सारा नाश करा के भी नहीं सोचा अगर इबका जीत जाऊंगा। अब द्रौपदी को ऐसा क्यों किया कि एक समय युधिष्ठिर राजा ने शीशे का महल बनवाया था, गलास का, और दुर्योधन को न्योता दे दिया, बुला लिया भैया आजा हमारे घर। द्रौपदी वहां खड़ी थी, दुर्योधन ऊपर जा रहा था, आगे शीशे में टक्कर लगी, दिखा को नहीं, खाली है शीशे दीवार है, वो गिर गया। और द्रौपदी हंस के मजाक कर दिया कि अंधों की संतान अंधी ही होती है। अब उसने वैसे तो ये शब्द कहना उसका गलत था द्रौपदी का भी, लेकिन उसने तो एज ए देवर ट्रीट करके एक मजाक सा कर दिया। लेकिन कहते हैं कबीर साहब कहते हैं, सोना साधु और सजन टूट जुड़े सौ बार, और दुर्जन और पाका कलश एक के धक दरार। साधु भक्त अच्छी आत्माएं सजन और सोने ने कितनी बार तोड़ के फिर जोड़ दे, कोई निशान नहीं रहता उनके, उसाई बन जाते हैं। झगड़ा हो जाए 10 मिनट में फिर उसे हो जाते हैं। साधु संत घनी ईर्षा नहीं करते, मन में रंजिश नहीं रखा करते। लेकिन कहते हैं दुर्जन जो निकम्मा इंसान और पक्का कलश पक्का घड़ा एक के धक दरार, एक के धक्के में उसमें इतनी ऐसी दरार आ जाती है फिर उसका चिन्ह नहीं मिटता। तो वो दुर्जन था दुर्योधन, उसने उस बात को अपने हृदय में घना खटक मान ली कि कभी इस द्रौपदी ने सबक सिखाऊंगा। उसी दृष्टिकोण से युधिष्ठिर ने से कहा दुर्योधन ने कि द्रौपदी ने लगा दे दाव पे। युधिष्ठिर ने सोचा शायद बात बन जा, वो द्रौपदी भी लगा दी, फिर भी हार गया। अब भरी सभा के अंदर दुर्योधन ने कहा कि जाओ दुशासन, लाओ द्रौपदी को पकड़कर। अब उसी समय एक बांदी ने जाकर, नौकरानी ने जाके द्रौपदी से कहा कि द्रौपदी बात बिगड़ गई। द्रौपदी ने कहा क्या बात होगी? कि आपको जुए में हरा दिया राजा ने और सब राजपाट हार गए हुए। और दुर्योधन ने कहा है कि उस द्रौपदी को लाओ पकड़ के या नंगी करूंगा सबके सामने।
तो द्रौपदी कहने लगी और कौन है वहां पर कि पांचों तेरे पति बैठे हैं पांडव, और द्रोणाचार्य गुरुजी बैठे हैं, धृतराष्ट्र जी वो भीष्म पितामह कर्ण और चाचा विदुर वही विराजमान है, 101 वो पांडव बैठे हैं। द्रौपदी बोली क्या कह रहा था दुर्योधन? वो कह रहा है कि द्रौपदी को लाओ पकड़ के सभा में नंगी करूंगा उसको। द्रौपदी बोली तेरा दिमाग खराब हो रहा है, गुरुजी बैठे द्रोणाचार्य, भीष्म पितामह बैठे, चाचा विदुर है, हा? और कर्ण जैसे महापुरुष बैठे, ऐसा हो सकता है? तने गलत सुना है, अकना साची कहूं।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर।
नमस्कार सर,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम करनैल दास है जी।
करनैल दास जी, कहाँ से आए हो?
मैं डेराबस्सी तहसील पिंड मलाला से आया हूँ जी।
सर, संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
सर, संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से पहले मेरा जो जन्म है सिख परिवार में ही हुआ जी। मेरे जो ग्रैंडफादर है वो भी गुरु ग्रंथ साहब का पाठ करते थे। उसके बाद जो मेरे फादर साहब है वो भी गुरु ग्रंथ साहब का पाठ करते थे और मैंने भी गुरु ग्रंथ साहब के काफ़ी पाठ किए हैं। और मैंने जो पंजा बाणियाँ का नित्यनेम वगैरह ये सारा मैंने 3-4 साल लगातार किया है। उसके बाद सर मेरे को राधा स्वामी मत के बारे में पता चला कि पहले तो हमारे तो सिख मत में यही बोलते थे कि गुरु ग्रंथ साहब से अलावा किसी को गुरु नहीं मानना है। फिर मेरे को राधा स्वामी मत का ज्ञान मिला, उसमें पता चला कि जो गुरु है वो होना ज़रूरी है, संत मतलब जो जैसे संत रूप में जो गुरु होना ज़रूरी है। फिर मैंने राधा स्वामी मत का ज्ञान पढ़ा। उसके बाद मैंने 1986 में 9 अप्रैल 1986 में महाराज चरण सिंह से नामदान ब्यास जाके नामदान लिया जी। फिर मैंने वहाँ पे काफ़ी भक्ति की। मैंने 10 साल उनके लगातार सत्संग भी किए हैं, स्टेजों के ऊपर बैठ के सत्संग किए, लोगों को समझाते थे कि ये जो ज्ञान है संत मत ये है जी।
सर, आपने जो बाबा चरण सिंह जी से नाम लिया था, उन्होंने आपको क्या भक्ति साधनाएं बताई?
उन्होंने जी हमारे को 5 नाम बताए थे जी, ज्योत निरंजन, ओंकार, अरंकार, सोहंग, सतनाम। ये 5 नाम की भक्ति बताते थे कि आपने 2.5 घंटे ये डेली इसका जो आपने बैठ के सिमरन करना, आधा घंटा आपने शब्द सुननी है और 2 घंटे आपने 5 नाम का जो सिमरन है ये करना है।
सर, आपको जो भक्ति साधनाएं बताई गई, क्या इसका कोई शास्त्रों में प्रमाण है?
इसका सर कोई प्रमाण नहीं, क्योंकि ये तो हम जब हम संत रामपाल जी महाराज की शरण में आए हैं तो इन्होंने बताया कि पांचों नाम काल के हैं। तुलसीदास की घट रामायण जो उसमें साफ लिखा कि पांचों नाम काल के जानो। फिर कबीर साहब ने भी अपनी वाणी में लिखा है कि पांच शब्द की आशा में सर्वस्व मूल गवाया, कि ये जो पांचों नाम है काल के नाम है, ये कोई व्यक्ति नहीं है जी।
सर, फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
सर मैं संत रामपाल जी महाराज की शरण में ऐसे आया हूँ, मेरे को ज्ञान गंगा किताब पढ़ने को मिली है जी। ज्ञान गंगा किताब पढ़ के जब मैंने देखा, प्रमाण देखे, सभी कुछ मिलाया, देखा कि असली जो भक्ति है शास्त्रों के अनुसार ये भक्ति है, वो किताब पढ़ने के बाद मेरे को ज्ञान होया। और फिर मैंने 28 सितंबर 2014 को संत रामपाल जी महाराज की शरण में जाके बरवाला आश्रम में नामदान लिया जी।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या क्या लाभ मिले?
हाँ जी, संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से बाद सबसे पहले को हमारे को ये दृढ़ निश्चय हो गया कि जो ये जन्म मरण का चक्कर है, ये जो 84 जो लाख जन्मों के भुगतने के बाद इंसान का जन्म मिलता है, इस जन्म मरण के चक्कर से छुटकारा पाने के लिए ये जो शास्त्रों के अनुसार भक्ति है, इसी से हम यहाँ से छुटकारा पा सकते हैं। दूसरी बात, मेरे को ये सर एक्सीडेंट हो गया था, मैं ड्यूटी पे जा रहा था। ऐसे हुआ कि जब मेरा एक्सीडेंट होया जी, एक्सीडेंट होने के बाद मेरा मोटरसाइकिल पूरा टूट गया। उसके बाद जैसे ही मेरा एक्सीडेंट होया तो मैं 6-7 फुट ऊपर उठा दिया, ऐसे मतलब 6-7 फुट ऊपर गया हूँ। ऊपर होने के बाद मेरे को ऐसे लगा परमात्मा ने मेरे को ऐसे गोद में उठा के ऐसे सड़क के किनारे लगा दिया, ना मेरा कोई सिर लगा रोड के ऊपर। वहाँ के कम से कम भी 20-50 बंदे इकट्ठे हो गए तो कि बोलते कि बंदे के ये मर जाएगा, बचेगा नहीं है। उसके बाद मेरे को गुरु महाराज जी ने ऐसे उठाया और साथ में ये थोड़ा सा फ्रैक्चर मेरा हड्डी लगा दी, यहाँ फ्रैक्चर हो गया। फिर मेरे को बत्ती हॉस्पिटल चंडीगढ़ में मैंने आपके बच्चों को फ़ोन किया, वो चंडीगढ़ हॉस्पिटल में मेरे को लेके गई। रात को डॉक्टर ने सीटी स्कैन किया, डॉक्टर पहले बोलने लगा कि आपको ऑपरेशन होएगा। उसके बाद सुबह जब दूसरा डॉक्टर आया, उसने रिपोर्ट देखी, बोलता कि ऑपरेशन की कोई लोड़ नहीं, आप ऐसे करो बेल्ट लगा के रखो। फिर मैंने 2 महीने बेल्ट लगा के रखा। फिर मैंने प्राइवेट भी वो सीटी स्कैन दिखाया, प्राइवेट वाले भी यही बोलने लगे कि आपको कम से कम 99% तो ऑपरेशन कराना ही पड़ेगा। लेकिन गुरु महाराज की दया से वो मैंने बेल्ट लगाने से ही मेरी जो हड्डी है बिल्कुल सेट हो गई और मेरे को भी कोई तकलीफ नहीं है इस टाइम। उसके बाद सर मेरे को जो आर्थिक लाभ हुए, आर्थिक लाभ ये है कि जैसे ही मेरा एक्सीडेंट हुआ तो मैं ड्यूटी करता था, मेरी प्राइवेट जॉब है, सिक्योरिटी गनमैन की सिक्योरिटी में ड्यूटी करता था। मैं सर 2 महीने घर में ही रहा हूँ। 1 महीना मेरे को वहाँ पे लगा हुआ था, सिर्फ मेरा ESI का कार्ड बना था। उसमें ESI में यह है कि जब तक आपके 240 दिन पूरे नहीं होते तो आपको ESI का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। उसके बाद भी मेरे को ESI का जो मैनेजर आया वहाँ जहाँ एक्सीडेंट होया, वो देखा कि आपका एक्सीडेंट कहाँ हुआ है, एक्सीडेंट रिपोर्ट बना के दी। हर एक्सीडेंट रिपोर्ट बनाने के बाद 3 महीने के बाद मेरे को 27,000 रुपये का चेक है जो ESI वाले ने काट के दिया। इसकी मेरे को कापी घर में पड़ी है, मैं आपको कापी की एंट्री भी दिखा सकता हूँ कि मेरे को 27,000 रुपये का चेक गवर्नमेंट के ESI की तरफ से मिला, जबकि 8 महीने से पहले ये बेनिफिट नहीं मिलता है जी। सबसे पहले ये मेरे को लाभ हुआ जी।
उसके बाद दूसरा लाभ मेरे को ये हुआ कि मेरा बच्चा भी, मेरा लड़का है, उसने सिक्योरिटी में 6 महीने काम किया था जी। 6 महीने काम करने के बाद हमारा प्रोविडेंट फंड कटता है। 6 महीने में उसका 3000 रुपये फंड कटा, 500 रुपया महीना कटता था फंड। उसके साथ ही दूसरा एक लड़का और लग रहा था, उसका भी 500 रुपये फंड कटता था। मेरे लड़के ने 6 महीने लगाए, दूसरा जो लड़का था उसने 1.5 साल उसे सिक्योरिटी में लगाया। जब हमने PF का फार्म भरा तो PF में जो मेरे लड़के का PF provident fund था वो 29,000 रुपये आया, जबकि 3,000 का डबल 6,000 आना चाहिए था, वो 29,000 रुपये आया। और जो लड़का 1.5 साल काम करा था उसका लड़के का 25,000 रुपये आया। ये भी मेरे पास प्रूफ है और एंट्री है कॉपी में सब। उसके बाद ये सारी आध्यात्मिक लाभ हुए हैं मेरे को जी, आर्थिक लाभ जो हुए हैं जी।
सर, आप महाराज चरण सिंह जी के आश्रम में गए, वहाँ पे आपने 10-15 साल तक उनकी भक्ति की। फिर आप सतलोक आश्रम बरवाला में संत रामपाल जी महाराज जी के सानिध्य में आए। सर, जहाँ से आप पहले जुड़े थे बाबा चरण सिंह जी महाराज से और सतलोक आश्रम बरवाला की व्यवस्था में आपको क्या भिन्नता नज़र आती है?
हाँ, इसमें सर ये भिन्नता है, जब हम राधा स्वामी डेरा ब्यास में जाते थे, सबसे पहले तो वहाँ पे एक ये है कि जो लंगर है वो जो गरीब लोग हैं उनके लिए अलग अलग लंगर है। वहाँ पे जो पैसे वाले लोग हैं उनके लिए अलग कंटीनें बनी हुई है कि जिसके पास पैसा वो बढ़िया भोजन कर सकता है। जबकि संत महाराज गुरु महाराज रामपाल जी महाराज जी के आश्रम में ये ऐसा नहीं है। वहाँ पर चाहे कोई गरीब है चाहे कोई अमीर है, सभी एक ही लाइन में बैठ के लंगर छकते हैं। दूसरी बात ये है कि जब हम महाराज चरण सिंह के दर्शनों के लिए जाते थे, वहाँ पे जो VIP बंदे थे उनको कार्ड मिलता था, उनको उनके लिए अलग लाइन लगती थी और जो आम लोग हैं उनके लिए अलग लाइन लगती थी। जबकि गुरु महाराज संत रामपाल जी महाराज के आश्रम में ऐसा नहीं, वहाँ पे चाहे कोई अमीर आता है चाहे कोई VIP है, सभी लाइन में लग के दर्शन करते हैं। सबसे बड़ी भिन्नता ये हमारे को नज़र आई है उसमें। जैसे हम ब्यास जाते थे वहाँ हमारे को बिस्तरा भी ले जाना पड़ता था, साबुन तेल भी ले जाना पड़ता था। जैसे ही हम गुरु महाराज के सतलोक आश्रम बरवाला में जाते थे, वहाँ हमारे को बिस्तरा ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, ना ही साबुन तेल ले जाने की ज़रूरत पड़ी। वहाँ पे हर एक चीज़ जो फ्री ऑफ कास्ट आश्रम की तरफ से भक्तों को मिलती है।
सर, आप पंजाब की धरती से बिलोंग करते हैं। सर, पंजाब की धरती को गुरुओं की भूमि भी कहा जाता है और गुरु नानक देव जी ने अपनी वाणियों में गुरु की बहुत महिमा गाई है। और आपने पहले राधा स्वामी पंथ के संत श्री चरण सिंह जी महाराज से नाम दीक्षा ले रखी थी, फिर आप संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में आए। सर, क्या आपको लगता नहीं कि गुरु बदल के आपने कोई पाप किया?
नहीं सर, ऐसा कोई नहीं है, क्योंकि कबीर साहब ने भी अपनी वाणी में लिखा है, जब तक गुरु मिले न साचा, चाहे करो 10 चाहे करो 50। वैसे भी हम दुनियादारी के तौर पे भी अगर हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो अगर एक डॉक्टर से हमारे को आराम नहीं मिलता है तो स्वभाव कह के हमारे को दूसरा डॉक्टर बदलना पड़ेगा, क्योंकि हम अगर हमारे को वहाँ से आराम नहीं हो रहा, उसी के ऊपर अरूढ़ रहेंगे तो ये तो समझदारी की बात नहीं। हर कोई बंदा सोचेगा कि अगर आपको यहाँ आराम नहीं आ रहा है तो आप दूसरे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाओ जहाँ से आपको आराम होता है। ऐसे ही सर ये आध्यात्मिक मार्ग है। जब हम वहाँ से हमारे को चरण सिंह से नामदान लिया, कोई लाभ नहीं मिला, और जैसे ही हमने गुरु महाराज का ज्ञान सुना और इनका उपदेश सुना, उसके अनुसार फिर हमने भक्ति की। भक्ति के अनुसार हमारे को जो पहले 27 साल वहाँ पे जाते रहे, कोई लाभ नहीं हुआ। हाँ, अब हमारे को तकरीबन 1.5 साल का करीब हुआ, 2014 में हमारे को नामदान मिला था, 1.5 साल के करीब हमारे को परमात्मा ने दया करी है, घर में भी सुख शांति है। उसके बाद सर मैं एक बात आपको और बताना चाहता हूँ। जैसे ही मैं गुरु महाराज जी से नामदान लेके आया, उसके कुछ दिन बाद ही ये कांड हो गया। उसके मेरी घरवाली ने टीवी में प्रचार देखा कि जो मीडिया दिखा रहा है ये सही है। उसके बाद मेरी घरवाली मेरे से बहुत नाराज़ होगी, उसने मेरे गुरु महाराज की फ़ोटो फाड़ दिया, मेरा जो नामदान का फार्म था वो भी फाड़ दिया। कम से कम 2 महीने मेरे घर में बहुत कलेश रहा और मेरे को जीना हराम कर दिया। आसपास के जो मेरे साथी थे, राधा स्वामी थे, वो भी आके मेरी घरवाली को भड़काते थे कि ये तो राधा स्वामी का सत्संग करता था, ये कैसे गुरु की शरण के पीछे लगे, देखो टीवी में क्या हो रहा, वहाँ पे क्या हो रहा है। उसके बाद फिर मैंने गुरु महाराज जी की प्रार्थना की कि महाराज मैं आपकी शरण में आया हूँ, आप ये तुच्छ जीव हैं, संसार के जीव हैं, इनको बुद्धि नहीं है, आप इनको समत दो। तो हौली हौली मेरे घर में 2 महीने में मेरे घर का जो माहौल था बिल्कुल शांत हो गया। अब मैं घर में 3 टाइम का अपना नित्यनेम भी करता हूँ। घर वाली वहाँ बैठ के हमारे गुरु महाराज जी का साधना चैनल पर सत्संग आता है। हालांकि उसने अभी नामदान नहीं लिया, लेकिन अभी मेरे घर में कोई विरोधता नहीं है और आराम से हम बैठ के मैं भक्ति करता हूँ और गुरु महाराज जी का सत्संग करता हूँ। घर का माहौल है बिल्कुल 2 महीने के बाद ही गुरु महाराज जी ने घर का माहौल जो है बिल्कुल शांत कर दिया, स्वच्छ कर दिया। अब मेरे बच्चे भी मेरा बड़ा आदर करते हैं, नहीं तो सारा घर वाले विरोध करने लग गए थे। अब गुरु महाराज जी की बड़ी कृपा है और मैं गुरु महाराज जी का शुक्रगुजार हूँ कि उनकी दया से मैं उनकी भक्ति में लगा हुआ हूँ जी।
सर, सुना है कि संत रामपाल जी महाराज जी अपने श्रद्धालुओं को नाम दीक्षा देने से पहले कुछ नियम बताते हैं, जिनमें से पहला नियम है नशा त्यागना। लेकिन पंजाब जैसे राज्य में नशा के आदी लोग बहुत ज़्यादा है। कुछ लोग नशा छोड़ना चाहते भी हैं, लेकिन बहुत कोशिशों के बाद भी वो नशा नहीं छोड़ पाते हैं। लेकिन सर, एक तरफ देखा जाए तो संत रामपाल जी महाराज के समर्थकों की संख्या इन दिनों यहाँ पे भी काफ़ी बढ़ी है। तो सर, संत रामपाल जी महाराज जी आखिर ऐसा क्या ज्ञान बताते हैं कि लोग नशे जैसी बुरी आदत को भी छोड़ देते हैं?
सर ये ऐसे है कि जैसे आप गुरु महाराज जी जितने भी आज शास्त्र हैं, गुरु ग्रंथ साहब है, कुरान है, गीता है, चारों वेद हैं, इनके अनुसार शास्त्र के अनुसार भक्ति बताते हैं। और ये भक्ति बताते हैं कि अगर आपने कोई भी भक्ति करनी है तो इसमें कोई भी नशा आपको प्रयोग नहीं करेगा।
करना है, क्योंकि जगह अगर हम नशा करेंगे तो नशा करते करते हम भक्ति नहीं कर सकते। तो गुरु महाराज की भक्ति ऐसी है, जैसे ही हम सिमरन करते हैं और ये नशे जो हैं ऑटोमेटिकली छूटने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि गुरु महाराज का जो सिमरन है, प्रथम नाम पान जो गुरु महाराज जी सिमरन देते हैं, उस सिमरन में इतनी जब अगर आप कमाई करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली ऐसा ही अनुभव होने लग जाएगा कि नशे तो कुछ भी नहीं है, ये तो कुछ भी नहीं है, हौली हौली ऑटोमेटिकली ये नशे छूटते जाएंगे। जबकि गवर्नमेंट ने जो जोर ला लिया, गवर्नमेंट अपने पैसे के जोर से नशा जो लोगों को छुड़ाना चाहती है, लेकिन ये आध्यात्मिक मार्ग है। गुरु संत रामपाल जी महाराज आध्यात्मिक मार्ग ऐसी भक्ति देते हैं कि ऑलरेडी जो नशा है जो ऑटोमेटिकली जीव इसको छोड़ देता है। सर ऐसे है कि जैसे ही संत रामपाल जी महाराज भक्ति बताते हैं तो संत रामपाल जी महाराज जो भक्ति बताते हैं उनकी जो वचन है वो वचन में शक्ति है। जैसे कि प्रधानमंत्री है, वहाँ बैठे ही जो वचन बोल देता है उसकी वचन में शक्ति है, जो वचन बोलता है ऑटोमेटिकली वो काम दूसरे दिन ही शुरू हो जाता है। ऐसे ही जो परमात्मा के संत होते हैं, हम तो परमात्मा ही कहेंगे संत रामपाल जी महाराज को, क्योंकि हमारे को ये परमात्मा ही नजर आते हैं, इंसान नहीं है। ये तो इंसान के रूप में परमात्मा ही आए हुए हैं। इनके वचन में शक्ति है और इनका जो वचन है आध्यात्मिक वचन है, इनके वचन द्वारा ही जो भक्ति करेगा, जो इनसे सिमरन लेके भक्ति करेगा तो ऑटोमेटिकली जो नशे जो छूटने शुरू हो जाएंगे। क्योंकि वाणी में भी लिखा है, सुरापान मद मांसाहारी गमन करे भोगे पर नारी, 70 जन्म कटम है शीशम, साक्षी साहेब है जगदीशम। इस करके गुरु महाराज ने भी कहा अमल हारी आत्मा करे ना होवे पारे भी लिखा कि गुरु ग्रंथ साहिब में भी लिखा कि जो कोई भी नशा करता है, जैसे बीड़ी सिगरेट तम्बाकू है, इस नशे को प्रयोग करेगा तो ये अगर एक असंख्य जन्म भी भक्ति करता रहे तब भी ये इंसान जो जीव है यहाँ से पार नहीं हो सकता।
सर, संत रामपाल जी महाराज जी अन्य संतों के बारे में निंदा करते हैं, उनके ऊपर टीका टिप्पणी करते रहते हैं। सर, आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
सर इस बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि वो निंदा नहीं करते हैं। जैसे देखो, एक टीचर है जो एक विद्यार्थी को पढ़ा रहा है, अगर वो टीचर अगर सिलेबस से बाहर की बात बताएगा, हर जो उसके सिलेबस में नहीं है, अगर वो टीचर विद्यार्थी को सिलेबस के बाहर की बात बताएगा तो ठीक नहीं है। अगर कोई दूसरा टीचर उसको आगे कहेगा कि भाई ये तो सिलेबस के बीच ही नहीं है, इसके सिलेबस के अंदर ही नहीं है, तो आप इसको क्या पढ़ा रहे हो। यही ऐसे ही ये हो रहा है, क्योंकि जो संत रामपाल जी महाराज हैं ये शास्त्रों के अनुसार भक्ति देते हैं। हर जो प्रमाणिक भक्ति है, इसमें हर चीज़ का प्रमाण है। जो संत रामपाल जी महाराज का एक भी वचन है बिना प्रमाण से नहीं है। बाकी जो संत हैं उनके पास कोई प्रमाण नहीं है, वो शास्त्र अनुसार भक्ति देते हैं, वो किसी की निंदा नहीं करते। जैसे एक नकली नोट होता है, एक असली नोट होता है।
अगर कोई नकली नोट वाले को बोले कि ये नकली निंदा कर रहा है, ये नकली नोट की पहचान गलत बता रहा है, ऐसा नहीं है सर। ऐसे ये है कि नकली और असली की पहचान संत रामपाल जी महाराज बताते हैं कि ये जो भक्ति जो बाकी संत देते हैं ये डुप्लीकेट भक्ति है, इनके पास कोई प्रमाण नहीं है। जो संत रामपाल जी महाराज की भक्ति है प्रमाण भक्ति है और वेदों के अनुसार भक्ति है सर, शास्त्रों के अनुसार भक्ति है सर।
सर, गुरु ग्रंथ साहिब में एक प्रकरण आता है, एक वाणी आती है, सोई गुरु पूरा कहावे जो दो अक्षर का भेद बतावे। सर, तो क्या संत रामपाल जी महाराज उन्हीं दो अक्षरों का भेद बताते हैं?
हाँ जी बिल्कुल, वही दो अक्षरों का भेद बताते हैं, क्योंकि इसका प्रमाण हमने जन्म साखी में गुरु महाराज जी बताते, फिर मैंने जन्म साखी ला के पढ़ी। जन्म साखी में जो समुद्र की साखी है उसमें जो जिस टाइम ये बाला और मर्दाना ने गुरु नानक देव जी को बोला कि हमने जो लंका नहीं देखी, हम लंका देखना चाहते हैं, तो गुरु नानक देव जी ने बोला कि चले आंखा मिटो, हर यहाँ बैठो। जैसे उन्होंने आंखें बंद करी तो समुद्र के किनारे खड़े दिखाई दिए। हर जैसे ही समुद्र आगे आगे गुरु नानक देव जी चल रहे थे, पीछे पीछे बाला मर्दाना चल रहे थे। गुरु नानक देव जी जो गुरु महाराज जी हमारे को दो अक्षर का ये नाम बताते हैं, वही नाम जो है गुरु नानक देव जी जप रहे थे, इसका जन्म साखी में प्रमाण है। उसके बाद दो बाले को बोला, मर्दाना को बोला कि तू वाहेगुरु वाहेगुरु जप। जब मर्दाना ने देखा कि गुरु नानक देव जी तो दो अक्षर का नाम जप रहे हैं, मेरे को वाहेगुरु वाहेगुरु बोलने के लिए बोल रहे, तो मर्दाना भी जो था वही जो गुरु नानक देव जी दो अक्षर का नाम जप रहे थे, मर्दाना भी वही जपने लगा। जैसे ही मर्दाना जपने लगा तो मर्दाना डूबने लगा। तो गुरु नानक देव जी ने पीछे मुड़ के देखा कि मर्दाना तो गोते खा रहा है। तो गुरु नानक देव जी ने मर्दाना के बोला कि मर्दाना, गुरु जो कह रहा है उसके ऊपर आपको वचन का अमल करना चाहिए, तू वाहेगुरु वाहेगुरु ही बोल। जैसे ही मर्दाना वाहेगुरु वाहेगुरु बोलने लगा तो उसके समुद्र के ऊपर ऐसे तुरने लगा जैसे ज़मीन के ऊपर तुरते हैं। ये सर जन्म साखी के बीच प्रमाण है। उसके बाद प्राण संगली जो गुरु नानक देव जी की वाणी है, उस प्राण संगली के बीच भी ये दो अक्षर का जो नाम है इसका प्रमाण है। यही दो अक्षर जो गुरु संत रामपाल जी महाराज ने हम सबको जपने के लिए बताए हैं सर।
सर, आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को सर मैं यही संदेश देना चाहता हूँ कि जो संत रामपाल जी महाराज है ये शास्त्रों के अनुकूल परमाणित भक्ति देते हैं। इसलिए मैं सभी को, मेरे जो भाई हैं बहन हैं, खास करके जो राधा स्वामी मत है उसमें जो अभी मेरे बहन भाई फंसे हुए हूँ, उनको मैं हाथ जोड़ के बेनती करना चाहता हूँ कि मैं 27 साल वहाँ पे गया हूँ, 27 साल वहाँ पे गया हूँ और 10 साल मैंने उनके सत्संग भी किए हैं। वहाँ पे सर कोई भक्ति नहीं है, काल की भक्ति है। मैं सभी अपने बहन भाई जो राधा स्वामी मत में अभी भी उनसे जुड़े हैं, उनसे हाथ जोड़ के बेनती करता हूँ कि जैसे मैंने वो 27 साल अपनी ज़िंदगी की बर्बाद कर दी, अब वो मैं 27 साल को पछता रहा हूँ कि मेरे जो 27 साल थे बिल्कुल निसफल हो गए, उनका कोई मतलब नहीं था। जैसे भक्ति मैंने करी जैसे नहीं करी, क्योंकि वो व्यक्ति जो है काल की व्यक्ति है, काल के नाम है, उनका सभी का प्रमाण है, कबीर साहब की वाणी में प्रमाण है कि वो काल के नाम है। उसके बाद तुलसीदास हाथरस वाले हैं, उन्होंने भी साफ लिखा है कि पांचों नाम काल के जानू। इस करके मैं सभी को निम्रता सहित बेनती करता हूँ कि जितनी जल्दी हो सके गुरु महाराज जी संत रामपाल जी महाराज का चैनल पे सत्संग आता है 7:40 से 8:40 तक शाम को, उस सत्संग को सुने और गुरु महाराज की ज्ञान गंगा किताब जो है उसको पढ़ो। वो ज्ञान गंगा किताब मंगवाने के लिए जैसे ही गुरु महाराज जी का सत्संग आता है उसके नीचे एक पीली पट्टी चलती है, उस पर फ़ोन नंबर लिखे हुए हैं, उन फ़ोन नंबरों से आप कंटेक्ट कर सकते हो। और जिसने भी भक्त ने गुरु महाराज जी का संत रामपाल जी का नामदान की दीक्षा प्राप्त करनी है, वो नामदान की दीक्षा के लिए भी उन्हीं नंबरों से आप संपर्क कर सकते हो। गुरु महाराज जी के आदेश के अनुसार पूरे ऑल इंडिया, मैं तो पूरे वर्ल्ड के बीच ही कहूँगा कि नामदान सत्र जो खोले जा चुके हैं, हर इस मौके का जल्दी से जल्दी फ़ायदा उठा लो, नहीं तो ये समय हाथ से निकल जाएगा। क्योंकि कबीर साहब महाराज ने लिखा है, कबीर मानस जन्म दुर्लभ है, होए ना बारंबार, ज्यों बन फल फंक भोए गिरे, बौड़ ना लागे डार। जैसे एक बार जमीन दरख्त से फल टूट के नीचे गिर गया, कितना भी आप जतन करो वो फल है जो दोबारा दरख्त के साथ नहीं लग सकता। ऐसे ही अगर ये इंसान का जामा एक बारी आप हमारे हाथ से निकल गया, क्योंकि गुरु महाराज ने कहा है, कबीर साहब की वाणी है, कहता हूँ कह जात हूँ, कहूँ बजाकर ढोल, श्वासा खाली जात है तीन लोक का मोल। के अपने हमारे श्वास की इतनी कीमत है, चाहे एक पासे तीन लोक रख जाओ, हर एक भी श्वास जब हमारा आखिरी टाइम आएगा, कोई कितना ही यत्न कर ले, एक श्वास भी हमारे को जो मांगा हुआ नहीं मिलेगा। इस करके मैं सभी भक्त समाज को, अपने भाई बहनों को बेनती करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ हाथ जोड़ के कि जितनी जल्दी हो सके संत रामपाल जी महाराज के ज्ञान को समझो और जल्दी से जल्दी इनसे नाम दीक्षा लेके अपने जीवन को इस जन्म मरण के चक्कर को हमेशा के लिए समाप्त करके सतलोक चले जाओ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
सत साहिब।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।